हेलो इस्ट्रेंट्स, आज जो हम बात करने वाले हैं एक्साइस 5.1, कोशन नमबर 26 क्या लिखा हुआ है, find the value of k आपको k की value find out करना है so that the function of function f is continuous at indicated point in question number 26 to 29 आप देखेगा, यहाँ पर आपको k की value find करना है 26 से लेकर 29 तक तो यहाँ पर मालनी जो 26 वाला जो कोशन आपको लिखा हुआ है function आपको given है, k cos x upon pi minus 2x और second आपको दिया है 3 आपको जो limits दिये, x is not equal to pi by 2 and x is equal to pi by 2 x equal to pi by 2 पर आपको चेक करना है और यहाँ पर बोला गाया है, find the value of k so that the function is f is continuous जो function है, आपको वो क्या है continuous function है, तो देखिए इसको किस तरीके से किया जाए आप देखिए, आपको यहाँ का continuous function बोला गाया इसका मतलब lhl is equal to a rhl is equal to a fx होगा ओके, सबसे बिले माल के जिए lhl के बारे में बात करता हूँ जो सबसे बिले इसका लिए का लिए का तरीका क्या होगा limit x ten to 5 by 2 के लिए define तो हम पर मैंने देखिए limit x tend to 5 by 2 minus means, 5 by 2 minus 6 by 2 limit x tend to 5 by 2 minus क्या होगा, 5 by 2 minus h, okay 5 by 2 minus h होगा फिर यहां पर मैंने देखिए 5 by 2 minus h, मतलब 5 by 2 से चुटा not equal to 0 मतलब 0 के equal नहीं है 0 है छोटा भी है तो बड़ा भी तो function जो होगा वो क्या होगा यह k cos x upon में pi minus 2x तो यहाँ पर मैंने देखा अब x की value जब मैं put करूँगा तो h 10 to 0 होगा यहाँ पर तो k cos x की जगह पर pi by 2 minus h whole upon मैंने देखा pi minus 2 x की जगह पर pi by 2 minus h ओके तो इस तरीके से लिखा तो limit h 10 to 0 हुआ यहाँ पर मैंने देखा k cos 90 minus 2 क्या होता है sin h whole upon मैंने देखा pi minus 2 into pi by 2 2 से 2 cancel मतलब pi बचा फिर 2 into h 2 h पर minus minus के हो जाएगा plus 2 h इसका मतलब pi से pi cancel तो limit h 10 to 0 तो यहाँ पर हो जाएगा k sin h upon मैं यहाँ पर बचा सिर्फ 2 है तो यहाँ पर मैंने देखा 11th class की property लग चुकी है sin h upon h क्या होता है 1 तो यहाँ पर मैंने देखा limit h 10 to 0 बचे क्या k by 2 because क्यों हुआ यह because sin h upon h चो होता है वो क्या होता है 1 होता है तो यहाँ पर k by 2 अब h 10 to 0 पूट करूँगा तो मतलब lhl जो आया मेरे पास वो क्या है k by 2 आया तो इस तरी के से मैंने देखा मेरा lhl जो आया वो क्या है k by 2 अब मैंने देखा मैंको तो k की value find करना है तो lhl इस तरी के साह गया है इस function में देखा जो मैंको f of x देकर रगा x equal to pi by 2 पे वो मेरा function क्या है 3 है तो यहाँ पर मैं देखूंगा मेरा जो function में को given है f of x is equal to में को क्या given है 3 given है और यहाँ पर बोला गया है यह जो function है यह जो function है वो function क्या है यहाँ पर continuous function है तो continuous का मतलब होता है कि LHL जो है वो किसके equal है मेरा f of x के तो LHL मेरा k by 2 है और f of x मैंने देखा मेरा 3 है तो इसका मतलब k की जो value आएगी वो 3 टूजा किता हो जाएगा यहाँ पर 6 हो जाएगा तो यहाँ पर k की जो value find out होगी वो कित्ती होगी 6 होगी इसफंशन को आपको solve करना किस तरीके solve करा जाएगा जब आप रहेंगे माझद नीजे में को f of x तो मैं को यहां पर यहां पर मैं ने देखा मैं तो गीवन है चलो ठीक है यहां पर यहां पर ही कीवन है पर अम मैं इसको कैसे करूंगा यहां पर यहां समझेगा तो यहाँ पर मैं देखा मैं यदि LHL find out करता हूँ तो LHL सबसे पर लिखने का तरीका limit x tend to मैं 2 पर स्वाल करना है 2 minus f of x तो limit x tend to यहाँ पर होगा 2 minus h 2 minus मतलब 2 से छुटा जो मेरा function है kx square तो limit h tend to 0 हो जाएगा तो k x की value 2 minus h का whole square तो limit h tend to 0 तो इसका मतलब k a minus b का whole square तो a square plus b square minus 2ab to 2 जाब 4 है तो यहाँ पर मैंने देखा h जब 0 पूट करूँगा तो यह भी 0 यह भी 0 तो 4 into k कितना हो जाएगा 4k तो यहाँ पर मैंने देखा जो मेरा k की value आई है जो मेरा LHL आया यहाँ पर 4k और मैंने देखा जो मैंको function given is greater than 2 वो मैंको 3 दिया हुआ greater than 2 मतलब RHL given है तो RHL यहाँ पर मैंने देखा कितना given मैंको 3 given है और जो मैंको बोला गया है यह जो function है वो क्या है continuous function है तो continuous function का मतलब क्या होता है कि LHL जो रहेगा वो किसके equal रहेगा रहेचल के equal रहेगा तो इसका मतलब LHL जो मेरा आया है वो कितना आया है 4K 4K और रहेचल जो है वो कितना है 3 It means जो K की value होगी 4 upon 3 upon 4 तो K की value आईगी वो कितनी आईगी यहाँ पर 3 upon 4 आईगी यहाँ पर K की value तो यहार अबर कोशन नमबर 27 is completed अब कर बढ़ते आपने next कोशन की ओर कोशन नमबर 28 अब देखिए कोशन नमबर 28 जो आपको function गिवान है F of X वो आपको गिवान है KX plus 1 KX plus 1 और second दिया है आपको cos X और आपको यहाँ पर जो limit की वान है वो बोला है X is less than equal to pi फिर आपको बोला है X is greater than pi आपको X equal to pi पर continuity से K की value find out करना है तो यहाँ पर किस तरीके से ही होगा अपने यहाँ पर देखते हैं तो आप यहाँ पर देखिएगा जब इसको solve करेंगे तो आप देखिए यहाँ पर सबसे फिले MaldiG में LHL find करूंगा सबसे फिले लिखने का तरीका limit X tend to pi पर solve करना है तो pi minus और यहाँ पर f of x हुआ अब मैंने देखा limit X tend to pi minus मतलब pi minus h ok pi minus मतलब pi से छोटा तो pi से छोटा मतलब जो function है मेरा क्या है k x plus 1 ok तो limit जब मैं X की value पूट करूंगा तो h tend to 0 हो जाएगा तो k x की value क्या है pi minus h plus 1 तो यहाँ पर मैंने देखा limit h tend to 0 तो यहाँ पर देखूंगा k into pi k pi k into h k h plus 1 तो जब h की value 0 रखूंगा तो मतलब जो मेरा lhl आयागा वो क्या जाएगा pi k plus 1 तो इस तरीके से मेंने देखा मेरा जो lhl आ गया है वो क्या आ गया k pi plus 1 आ गया है अब मैं rhl को solve करूंगा तो rhl आपको तो क्या rhl जब मैं solve करूंगा तो देखे किस तरीके से होगा अब मैं rhl solve करता हूं तो rhl solve करने के लिए पहले लिखने का तरीका limit x tend to pi plus f of x तो limit x tend to pi plus means pi plus h और function जो है greater than के लिए pi के लिए तो वो function मेरा क्या है cos x cos x मेरा function है तो मैंने देखा limit x tend to यदि वे put करूंगा तो h tend to क्या हो जाएगा यहाँ पर zero h tend to hierPA हो जाएगा zero तो यहाँ पर मेंने देखा cos यह हो जाएगा pi plus h हो जाएगा अब मैंने देखा limit h tend to zero यहाँ पर रहेगा सबसे पहले आब मैंने देखा cos pi plus h क्या होता है pi plus h मतलब third quadrant то pi plus h मतलब यहाँ पर यहो होगा cos h और h जब मैं 0 put करूँगा तो cos 0 क्या होता है 1 तो इसका मतलब मेरा जो rhl आएगा वो क्या आएगा minus 1 और lhl क्या आएगा pi k plus 1 तो इस तरीके से मैंने देखा lhl और rhl find out होगा है मैंको k की value find करना है तो यहाँ पर lhl is equal to rhl होगा because function is continuous so lhl is k pi plus 1 is equal to rhl कितना minus 1 तो मतलब k pi is equal to minus 1 plus 1 उदर आएगा minus 1 तो pi की value आजाएगी minus 2 k की value होगी वो हो जाएगी minus 2 upon में pi तो इस तरीके से आपकी क्या value find होगी k की value find होगी तो यहाँ पर आपने देखा k की value हो कितनी आएगी minus 2 upon pi so here our question number 28 is completed okay so here our question number 26, 27 and 28 is completed if any doubt then comment in a box okay so here our question is completed thank you